न एक्टर, न बिजनेसमैन, फिर भी करोड़ों रुपए छापते हैं Aamir Khan के जमाई राजा। बॉलीवुड के मिस्टर परफेक्शनिस्ट Aamir Khan के घर इन दिनों जश्न का माहौल है। हो भी क्यों ना, उनकी लाडली बेटी ईरा खान की शादी हो चुकी है। ईरा साल 2024 की पहली सेलिब्रिटी दुल्हन बन चुकी है। ईरा ने 3 जनवरी को शादी के बंधन में बंधकर अपनी नई जिंदगी की शुरुआत की है। ईरा ने अपने परिवार और करीबियों की मौजूदगी में अपने लॉन्ग टाइम बॉयफ्रेंड से शादी रचाई है। शादी के बाद इस न्यूली वेड कपल की कई तस्वीरें और वीडियो सामने आ चुके हैं, जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं। ईरा Aamir Khan और उनकी पहली पत्नी रीना दत्ता की बेटी हैं। अब इस बीच हर कोई ये जानने के लिए उत्सुक है कि आखिर आमिर के दामाद कौन हैं और वो क्या करते हैं। तो चलिए हम आपको इन सभी सवालों के जवाब दे ही देते हैं। जिस शख्स ने Aamir Khan की शहजादी का दिल चुराया है और सात जन्म साथ रहने का वादा किया है, वो है नूपुर शिखरे। नूपुर कोई एक्टर डायरेक्टर नहीं, बल्कि वह बॉलीवुड की जाने माने फिटनेस ट्रेनर हैं। उन्हें फिटनेस और कंसल्टेंट एक्सपर्ट के तौर पर पहचाना जाता है। नूपुर अपनी खुद की फिटनेस को लेकर कितनी सजग रहते हैं, ये उनकी सोशल मीडिया प्रोफाइल से साफ जाना जा सकता है। उन्होंने कई बड़े सेलिब्रिटीज को फिटनेस ट्रेनिंग दी है, जिनमें Aamir Khan से लेकर मिस यूनिवर्स सुष्मिता सेन तक का नाम शामिल है। नूपुर शिखरे का जन्म 17 अक्टूबर 1985 को पुणे में हुआ था। वो एक हिंदू मराठी परिवार से ताल्लुक रखते हैं। उनकी मां प्रीतम शिखरे एक डांस टीचर हैं। नूपुर ने R S Poddar college of commerce and economics से ग्रेजुएशन पूरा किया। इसके बाद उन्होंने फिटनेस ट्रेनर बनने की ठान ली। फिटनेस ट्रेनर होने के साथ साथ नूपुर शिखरे एक डांसर भी हैं। वो कई बार अपने डांसिंग वीडियो भी सोशल मीडिया पर शेयर कर चुके हैं। नूपुर के अंदर का टैलेंट अभी खत्म नहीं हुआ है। वो फिटनेस और डांसिंग के अलावा टेनिस खेलना भी बखूबी जानते हैं। नूपुर स्टेट लेवल पर टेनिस खेल चुके हैं। उन्होंने कई कॉम्पिटिशन में हिस्सा भी लिया है। वो साल 2014 में आयरन मैन वर्ल्ड चैंपियनशिप और ultimate beast masters season two competition में भी पार्टिसिपेट कर चुके हैं। नुपुर कई नामचीन हस्तियों को फिट रहने के गुर सिखा चुके हैं। उन्होंने करीब 10 साल तक सुष्मिता सेन को भी फिटनेस के लिए ट्रेन किया है। इसके अलावा वो Aamir Khan के भी फिटनेस ट्रेनर रहे थे और यहीं से उनकी नजदीकियां खान परिवार के साथ बढ़ी। साल 2020 में लॉकडाउन के दौरान ईरा ने अपनी फिटनेस पर ध्यान देना शुरू किया था। उस वक्त नूपुर ही उनकी ट्रेनिंग करवाते थे। ट्रेनिंग के दौरान ही दोनों के बीच नजदीकियां बढ़ने लगीं और फिर इन्होंने एक दूसरे को डेट करना शुरू किया। सितंबर 2022 में नुपुर ने एक साइकिलिंग इवेंट के दौरान ईरा को प्रपोज किया था। ईरा ने नुपुर का प्रपोजल भी स्वीकार कर लिया। दोनों के इस रिश्ते को लेकर रीना और आमिर भी राजी हो गए। फिर नवंबर में इस कपल ने सगाई की थी। इसके बाद से ही फैंस इनकी शादी का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। फिर आखिरकार 3 जनवरी को दोनों शादी के बंधन में बंध गए। मुंबई के ताज होटल में इस कपल ने अपने परिवार और करीबी दोस्तों के बीच में रजिस्टर्ड मैरिज की। बताया जा रहा है कि ईरा खान और नूपुर शिखरे शादी के बाद राजस्थान के जयपुर में एक रिसेप्शन होस्ट करने जा रहे हैं। इस रिसेप्शन में बॉलीवुड के सितारे शिरकत करने वाले हैं। खैर, अब तो फैंस को इस कपल के ग्रैंड रिसेप्शन की तस्वीरें देखने का बेसब्री से इंतजार रहेगा। वैसे आपको नूपुर और आयरा की जोड़ी कैसी लगती है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।